Hello everyone, welcome again to my YouTube channel NK maths. इस वीडियो में दोस्तों मैं रीजनिंग के वो सारे क्वेश्चन कवर करने वाला हूं जो SSC MTS 2022 के एग्जाम में पूछे गए हैं। SSC MTS 2022 का एग्जाम डेट आप यहां पे देख सकते हैं, कौन सा एग्जाम डेट हमने कवर किया है। 2 मई 2023 का पहला शिफ्ट है। इसमें मैथ्स के जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे उनको मैंने सॉल्व कर दिया है। इस पार्टिकुलर शिफ्ट की मैं बात कर रहा हूं, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर से देख लीजिए। मैथ्स मैंने सॉल्व कर दिया है और फिर रीजनिंग सॉल्व कर रहा हूं, ठीक है। और अगर मैथ्स वाला आपने नहीं देखा है तो डेफिनेटली आपको देख लेना चाहिए वो, ठीक है, कि किस टाइप के क्वेश्चन एसएससी पूछ रहा है, एडवांस लिया कि नहीं लिया, अरिथमेटिक कितना लिया, किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन लिया, ये सब आप उस वीडियो को देख के अंदाज़ा लगा पाएंगे, ठीक है। स्टार्ट करता हूँ पहले क्वेश्चन से। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि वीडियो में क्वेश्चन आपको बाईलिंगुअल मिलेंगे और बाईलिंगुअल बनाने में थोड़ी मेहनत लग जाती है क्योंकि पीपीटी दो दो बार हमें क्रिएट करना पड़ता है। तो इसलिए मैं चाहूँगा कि आप हमारे चैनल NK MATHS को ज़रूर से सपोर्ट करें। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करा दी गई है, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। Okay, let me start from the first question. जो फर्स्ट क्वेश्चन है अपने पास कोडिंग डिकोडिंग का, in a certain code language जो एसेंट है इसको कोड किया जाता है इस तरीके से। देखो जो इंग्लिश में लिखा हुआ है क्वेश्चंस वो थोड़ा आपको ब्लर दिख रहा होगा, इसलिए मैं चाहूँगा कि आप थोड़ा अपने वीडियो की क्वालिटी को हाई करके प्ले करें। अदरवाइज मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इंग्लिश वाले क्वेश्चन ही रीड करूँ ताकि आपको समझने में आसानी रहे, ठीक है। आपसे कोड पूछ रहा है कि वेंडर का कोड क्या होगा, ये बताना है। सबसे पहले आप डिजिट्स डिजिट बोल रहा हूँ, सॉरी फॉर that, आप लेटर्स देखो कि जो लेटर्स इस वर्ड में है सेम लेटर्स इसमें लिखे गए हैं, बस लेटर का जो प्लेस है, ऑर्डर है, वो चेंज किया गया है। तो यहाँ पर भी जो लेटर्स इसमें है वही लेटर्स तो इधर मिलेंगे, ठीक है। तो हम फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। अगर आप फर्स्ट डिजिट फर्स्ट लेटर इसमें देखोगे तो इसमें जो फर्स्ट लिया है वो सी लिया है, ठीक है। सी का मतलब या तो सेकंड वाला या फिर थर्ड वाला लेटर लिया है। तो इसमें देखो सेकंड में ई है और थर्ड में एन है, यानी कि आंसर ई से स्टार्ट होगा या फिर एन से स्टार्ट होगा। कोई भी ऑप्शन ई से नहीं स्टार्ट है, इसका मतलब एन से स्टार्ट होगा, ठीक है। यहां से अब लास्ट वाला भी देख सकते हैं कि जो लास्ट में ई लिखा गया है वो यहाँ पर फोर्थ नंबर का है, ठीक है। तो इसमें जो फोर्थ नंबर है वो डी है, तो लास्ट में डी आएगा, ये बात तो आप समझ गए। अब लास्ट में डी जो है वो इस वाले ऑप्शन में नहीं है, तो ये तो गया, इन दोनों में है। तो देखो इस डिजिट को शुरू के तीन डिजिट देखने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि ये सेम है दोनों में। तो मैं लास्ट का सेकंड डिजिट देख रहा हूं, यानी कि इसमें ओ लिखा गया है, इसमें आर लिखा गया है, तो इसमें लास्ट का जो सेकंड डिजिट है वो क्या है दोस्त, एन है। और इसमें एन कहाँ पर है, इसमें एन सेम पोजीशन पे है, तो वो तो अपने पोजीशन पे ही रह गया, जहां एन है वहां एन ही छोड़ दिया, तो ओ का ओ ही रह जाएगा लास्ट वाले सेकंड पोजीशन पे। तो ये आंसर हो जाएगा क्योंकि इसमें लास्ट में ओडी है, इसमें नहीं है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, आप पूरा पूरा भी देख सकते हैं, लेकिन ऐसे सॉल्व करने मुझे लगता है कि कम टाइम लगेगा। अब इस क्वेश्चन में आप इसको पढ़ सकते हैं, इसका जो रिलेशन इससे है वही रिलेशन इसका इससे है और वही रिलेशन इसका किससे होगा, ये बताना है आपको। ओवरऑल बात यही है, ठीक है। ये भी कोडिंग डिकोडिंग का ही पार्ट है। अब इसमें देखो प्रे को ये जो आप लेटर्स देख रहे हैं यहाँ पे चेंज है, तो किस तरीके से चेंज किया होगा वो हमें पकड़ना होगा, ठीक है। अच्छा, अब देखो मान लो मैं अगर ऐसे देखूं यहाँ पर पी की पी को इसने यू लिख दिया या फिर पी को डी लिख दिया, आप यहाँ पर फर्स्ट को भी मिला सकते हैं लास्ट को भी मिला सकते हैं, ये आपके ऊपर है, ठीक है। और कुछ नहीं समझ आ रहा है तो आप डायरेक्ट नंबर लिख लें। जैसे मान लो पी कितने पे आता है, आप बोलोगे 16 पर, और यू कितने पर आता है 21 पे, तो 16 को 21 कर दिया यानी कि 5 बढ़ा दिया। अगला वाला भी आप चेक करो, जैसे आर आता है 18 पे और डब्ल्यू आता है 23 पे, ये भी 5 बढ़ गया। वैसे ही ए आता है 1 पे, एफ आता है 6 पे, यानी कि 5 5 बढ़ रहा है, तो हम भी इसमें 5 5 बढ़ा देते हैं। एफ आता है आपका 6 पे, 5 बढ़ाओगे तो 11 आ जाएगा। ए आता है 1 पे, 5 बढ़ाओगे तो ये आ जाएगा 6। 11 पे क्या आता है के, और 6 पे क्या आता है एफ। के और एफ से ये दोनों ऑप्शन तो नहीं शुरू हो रहा है। थर्ड वाला देख लो, आई कितने पर आता है, आई आता है 9 पे, इसमें 5 जोड़ोगे 14 और 14 पे आता है एन, ठीक है। तो ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे राइट आंसर है। देखो आपको ए बी सी डी यानी कि अल्फाबेट्स का ऑर्डर जरूर याद रहना चाहिए और उनके अपोजिट लेटर्स भी याद रहने चाहिए। जैसे मैं पूछूं ई कितने पे आता है 5 पर, के कितने पे आता है 11 पे, ठीक है, आई कितने पे आता है 9 पे, एच कितने पे आता है 8 पे, आर कितने पे आता है 18 पे, ठीक है, डब्ल्यू कितने पे आता है 23 पे, एस कितने पे आता है 19 पे, ये याद रहना चाहिए। और अपोजिट लेटर्स it means ए का अपोजिट जेड, जेड का अपोजिट ए, बी का अपोजिट वाई और वाई का अपोजिट बी, ऐसे याद रहना चाहिए। ये बहुत काम की चीज है। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे ए बी पे एक मिरर प्लेस किया गया है, आपको बताना है कि ये जो फिगर है ये मिरर में कैसा दिखेगा, ठीक है। तो मिरर इमेज मैंने कई बार, आपने पिछला मेरा रीजनिंग का सोल्यूशन वीडियो देखा होगा, अगर सी एच एस एल वाला मैंने 2 सेट अभी डाल रखा है और भी सेट आगे आएंगे, तो उसमें मैंने मिरर इमेज बहुत अच्छे से समझाया है। देखो ये ट्रायंगल जो है मिरर से करीब है, तो इधर जो बनेगा उसमें भी यहाँ पे ट्रायंगल रहेगा ही रहेगा। देख लो यहाँ पे ट्रायंगल है, यहाँ पे है, इसमें ट्रायंगल है लेकिन चेंज है, ठीक है। देखो ये जो नीचे वाला पार्ट है ये ऊपर चला गया है इस वाले में और इस वाले में, इसलिए ये दोनों तो गलत हो गया। इस दोनों में ट्रायंगल सेम है। अच्छा ये वाला ट्रायंगल यहाँ पे दोनों में अलग अलग है, तो हम चेक कर लेते हैं कौन सा सही है। देखो ये वाला ट्रायंगल इस टाइप का है, तो इसमें बस राइट टू लेफ्ट चेंज होगा, ठीक है, ऊपर वाला नीचे नहीं आएगा। और बी वाला में जो ऊपर वाला ये पॉइंट है, वर्टेक्स है, वो नीचे आ गया है, इसलिए बी गलत है और ऑप्शन ए बच जाता है अपना, जो कि करेक्ट आंसर है। फोर्थ में देखो आपको 8, 27 और 125 लिखा हुआ है, वैसे ही इनमें वही सेम रिलेशन चल रहा है। आपको बताना है कि इस ऑप्शन में किस में सेम रिलेशन है। ये चीज ध्यान रखना है, जैसे 13 13 में आप 13 और 13 को 8, जैसे लेट से कि यहाँ पे 13 13 लिखा है, तो आप इन दोनों में प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड कर सकते हो, लेकिन 13 में 1 और 3 को प्लस या फिर माइनस या मल्टीप्लाई डिवाइड नहीं कर सकते हो। ये क्वेश्चन में साफ साफ मेंशन है यहाँ पर, ठीक है, ये चीज आप देख लो।
देखो एक चीज अगर आप नोटिस करोगे, पहले तो आप खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो, हालांकि आंसर मार्क्ड है बट फिर भी मैं चाहूंगा कि आप खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो। यहाँ पर एक चीज समझिए, एट जो है वो टू का क्यूब है, जो सत्ताईस है वो थ्री का क्यूब है, और जो आपका वन ट्वेंटी फाइव है ये है आपका फाइव का क्यूब, यानी कि सारे क्यूब फॉर्म्स हैं। यहाँ पर सिक्सटी फोर फोर का क्यूब है और तेरह सौ इकतीस ग्यारह का क्यूब है और ये बारह का क्यूब है, यानी कि ये सारे क्यूब्स ही दे रखे हैं। तो ऑप्शन में भी सारे क्यूब्स होने चाहिए। इसमें देखो ये क्यूब नहीं है, ये क्यूब नहीं है, इसमें तो कोई सा भी क्यूब ही नहीं है, इसमें भी कोई क्यूब ही नहीं है, तो ये तो आंसर ही नहीं होंगे। ये देखो छह का क्यूब, सात का क्यूब और आठ का क्यूब, तो ये क्यूब क्यूब है, तो ये आंसर होगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको कह रहा है कि seven boys J K L M N P and Q are sitting around a circular table facing towards the centre. ठीक है, अब ये कह रहा है कि P is second to the right of Q। तो पहले मैं एक सर्कल बना लेता हूं यहाँ पर, ठीक है, और टोटल कितने पर्सन हैं यहाँ पर, सेवन बॉयज हैं, तो मैं सेवन मार्क्स बना देता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, ये सात लड़के हो गए। अब इसमें ये चीज बोल रहा है देखो कि P जो है, P is second to the right of Q, यानी कि मान लो यहाँ पर Q है तो इसके राइट में जो P होगा वो दूसरा होगा, तो ये पहला और दूसरा, P जो होगा वो इसके राइट में दूसरा हो गया। ठीक है, आगे कह रहा है कि M is the immediate neighbour of both J and Q, यानी कि M जो है वो J और Q का इमीडिएट नेबर है। तो देखो यहाँ पर अगर मान लो Q है, आप समझ लो यहाँ पे Q है, तो यहाँ पे J रखना पड़ेगा, तभी तो अगर मैं M को यहाँ रखूंगा तो ये J का भी नेबर हो जाएगा और Q का भी पड़ोसी हो जाएगा। मान लो अगर मैं M यहाँ रखता हूं तो J को P के पास रखना पड़ेगा, जो पॉसिबल नहीं है, तो इसीलिए मैंने J को इस साइड रख दिया। अब कह रहा है L is not the immediate neighbour of Q, L जो है वो Q के ठीक बगल में नहीं है, यानी कि यहाँ पे तो L नहीं हो सकता, अब इन दोनों जगह में L हो सकता है। आगे कह रहा है कि N is the N is second to the right of P, यानी कि P के राइट में सेकंड है कौन, N, तो P के राइट में पहला और दूसरा यहाँ पे आ जाएगा आपका N, और यहाँ पे L आ जाएगा क्योंकि L Q के बगल में नहीं बैठा है। ठीक है, तो अब जो बच गया J K L, K बच गया, K यहाँ पर आ जाएगा। आगे भी आप देख सकते हो ये कह रहा है कि L के ठीक बाईं ओर कौन है, तो L के ठीक लेफ्ट में P आ रहा है, सीधी सी बात है, L का ये लेफ्ट हुआ और ये राइट हुआ, दिस इज लेफ्ट, तो लेफ्ट में P है, option first is the answer. Next question अपने पास देखिए यहाँ पर ये दिया हुआ है आपका स्टेटमेंट कंक्लूजन का है। स्टेटमेंट क्या दिया है, ऑल एच आर जी, यानी कि जितने भी एच हैं ये जी हैं, तो सभी एच को मैंने जी बना दिया। ठीक है, सम जी आर आई, यानी कि जी का कुछ पार्ट आई है, तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूं जी का कुछ पार्ट आई हो गया, और मैं चाहूं तो ऐसे भी लिख सकता हूं कि ये भी तो जी का पार्ट है, इसको भी मैं आई मान सकता हूं। दोनों ही कंडीशन यहां पर स्टेटमेंट्स को सेटिस्फाई कर रहे हैं। अब जो पहला कंक्लूजन है आप देखोगे, first conclusion no I R H, यानी कि कोई भी आई एच नहीं है। बताओ अब कोई भी आई एच नहीं है, वो यहां पर तो गलत, यहां पर सही है, इसके हिसाब से सही है लेकिन इसके हिसाब से गलत है, ठीक है। और ये चीज ध्यान रखो, अगर दो या तीन तरह से पॉसिबल है डायग्राम बनाना और किसी भी डायग्राम में अगर कोई स्टेटमेंट रॉन्ग है तो उसको रॉन्ग मान के चलना है। तो यहाँ पर दो टाइप से डायग्राम पॉसिबल था और ये जो फर्स्ट टाइप है इसमें ये रॉन्ग हो रहा है तो मैं पहले वाले को तो रॉन्ग मान के चलूंगा। दूसरा कह रहा है ऑल I R J, यानी कि सारे के सारे आई जो हैं वो जी हैं, ये किसी में भी ट्रू नहीं है तो ये पूरी तरीके से फॉल्स हो गया। तो यहाँ पर नेदर कंक्लूजन फॉलोज, यानी कि दोनों में के ही गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में फिर से एप्पल को लिख दिया 25, जूनियर को लिख दिया 36, तो पैकेज को क्या लिखा जाएगा। अब एप्पल के सारे देखो, जब भी नंबर्स की बात करें तो पहले इसके सारे का नंबरिंग करो। जैसे ए आता है 1 पे, पी आता है 16 पे, फिर से पी आता है 16 पे, एल आता है आपका 12 पे और ई आता है 5 पे। हमारे पास दो तीन उपाय होते हैं, या तो सबको प्लस करें या सबको माइनस करें, ठीक है। किसी ना किसी तरीके से हमें चेक करना पड़ेगा कि 25 कैसे आ रहा है। अब यहाँ पर आप देखोगे कि अगर इनको प्लस करें तो डेफिनेटली 25 नहीं आएगा, मल्टीप्लाई कर लें तो और ज़्यादा आ जाएगा, फिर तो कुछ और ही तरीका होगा। अच्छा, एक चीज कॉमन है यहाँ पर, आप देखो 25 भी स्क्वायर है, परफेक्ट स्क्वायर, 36 भी परफेक्ट स्क्वायर है। 25 किसका स्क्वायर हो सकता है? जैसे मान लो अगर नंबर ऑफ डिजिट्स काउंट करें तो ये 1 2 3 4 5 डिजिट्स हैं, तो 5 का स्क्वायर 25। यहाँ पे देखो 1 2 3 4 5 और 6, 6 डिजिट हैं, 6 का स्क्वायर 36। पैकेज में कितने हैं? 3 और 3 6 और 1 7, तो 7 का स्क्वायर कितना हो जाएगा? 49, ठीक है। तो ये वाला ट्रिक यहाँ पे अप्लाई हो गया। अब ये डायग्राम इनमें से किस में आ रहा है ये आपको ढूंढना है, ठीक है। रोटेट नहीं कर सकते हैं, हमें ये बताना है कि ये वाला जो फिगर है वो इस में से किस फिगर में इंक्लूडेड है। तो देखो सबसे पहले तो you type का आपको चाहिए, ऐसे यू, तो ऐसे यू आप ढूंढो इसमें किस में मिल जाएगा आपको, इस टाइप से यू बना हुआ किस में मिलेगा। जैसे इसमें आप देखो पहले वाले में क्या ऐसे मिलेगा, तो मुश्किल लग रहा है कि यू मिल जाए। जैसे मान लो मैं डायग्राम ड्रॉ करके दिखाना चाहूँ तो मान लो ये जो तिरछी लाइन है ऐसे, आप यहाँ से मान लो कि ये तिरछी लाइन हो गई और ये एक यू के लिए आ भी गया, लेकिन ये सीधा आ रहा है, हमें तो क्रॉस में चाहिए, ये नहीं होगा। इसमें भी ये है तो सीधा ही आ रहा है, ऐसे क्रॉस में कोई लाइन नहीं है और इसमें भी नहीं है। डी में है देखो ये सीधा आ गया, फिर ये क्रॉस में लाइन है, फिर यहाँ आया और फिर से ये यहाँ पर गया, तो ये वाला इसमें मैच कर रहा है, ठीक है। मैं हटा देता हूँ, आप फिर से देख सकते हैं। पहले यहाँ से ऐसे आया तो ये तिरछी लाइन हो गई, फिर ऐसे और फिर यहाँ तक जैसे दे रखा है बिल्कुल वैसा डायग्राम है डी में, अगर आप ध्यान से देख पाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये इंग्लिश में लिखा है तो मैं हिंदी में बता देता हूँ, और हिंदी में बताने की जरूरत ही नहीं है आपको, बस इसको दे-, देखना है। जैसे ये लिखा इलेक्ट्रिक करंट, यानी कि ये लिखा विद्युत धारा, ठीक है। फिर इधर लिखा है एम्पियर, एम्पियर, ठीक है, तो जो विद्युत धारा का एम्पियर से रिलेशन है वही रिलेशन इसमें से किसमें है? पहला ऑप्शन है प्रतिरोध और सेकंड लिखा है, फिर लिखा है ताप और इधर वाट लिखा है, फिर लिखा है बल और इधर लिखा है न्यूटन और फिर जूल और इधर लिखा है कार्य। ठीक है, तो ओवरऑल आपको यहाँ पे विद्युत धारा यानी कि ये भौतिक राशि हो गई, ठीक है, और ये उसका हो गया मात्रक, ठीक है, यानी कि यहाँ पर क्वांटिटी और उसका एसआई यूनिट लिखा हुआ है। बताओ रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध का यूनिट तो ओम होता है, ये होगा नहीं। टेम्परेचर का यूनिट वाट होता है, बिल्कुल नहीं, वाट तो होता है आपका पावर का, ठीक है। अच्छा देखो फोर्स का न्यूटन होता है, बिल्कुल होता है, फोर्स का न्यूटन होता है, और जूल का कार्य नहीं होता है बल्कि कार्य का जूल होता है। अगर वर्क इधर रहता और जूल इधर रहता तब जाके ये सही हो जाता, ठीक है। तो ऑप्शन थर्ड करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बोला गया है कि सेवन को थर्टी सिक्स लिख दिया, सोलह को इतना लिख दिया, तो इसको क्या लिखेंगे? ये साफ साफ आप देख पा रहे हैं छत्तीस जो है वो छह का स्क्वायर है, तो सात को एक कम कर दिया छह, उसका स्क्वायर कर दिया छत्तीस, और दो सौ पच्चीस पंद्रह का स्क्वायर है, यानी कि सोलह को एक कम करके स्क्वायर किया है, तो इक्कीस को एक कम करोगे तो बीस, और बीस का स्क्वायर होता है चार सौ। तो ये आसान क्वेश्चन निकला। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है अपने पास आप देख सकते हैं, ये कह रहा है कि एक कोड लैंग्वेज में ही इज माई नेफ्यू, इसको लिख रहा है C O P V Z S और एम एन। मैं यहाँ साफ साफ लिख देता हूं, देखो ही इज माई नेफ्यू, इसको क्या लिख रहा है C O P V Z S और एम एन, ठीक है। फिर लिखा है that is my car, that is my car, इसको क्या लिखा है, इसको लिखा है Z S P T P V and G A, right. Next आपको लिखा है he is your uncle, he is your uncle, इसको क्या लिखा गया है C O P V E X, C O P V E X और लिखा है वाई जेड, ठीक है, वाई जेड हो गया। अब आपसे पूछ रहा है कि नेफ्यू के लिए क्या कोड यूज किया गया है, हमसे नेफ्यू का कोड पूछा है। अच्छा बताओ, अगर मैं ही को, इज को और माई को रिमूव कर दूं तो जो बचेगा वो नेफ्यू का कोड बचेगा, ठीक है। देखो अब ही इज यहां पर और यहां पे कॉमन है ही इज, ठीक है, तो इन दोनों में कॉमन देख लो आप, सी ओ कॉमन है और साथ में पी भी कॉमन है, तो ये दोनों तो आंसर होने से रहा। अब बच गया आपके पास जेड एस और एम एन, तो देखो इन दोनों में अब क्या यहाँ पर माई कॉमन है इस साइड और इस साइड भी कुछ कॉमन होगा फिर, तो इस साइड जेड एस कॉमन है, तो माई के लिए हो गया जेड एस। अब जो इसमें एम एन बचा वो बच गया नेफ्यू के लिए, ठीक है, तो नेफ्यू के लिए क्या हो जाएगा एम एन। आई होप कि आप बात समझ गए होंगे। अभी देखो अब ट्वेल्व नंबर भी क्वेश्चन देख, अभी मुझे लगता है कि हमने जितना भी क्वेश्चन सॉल्व किया टोटल ट्वेल्व क्वेश्चन में से, इसमें से मुझे लगता है सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तो क्वेश्चन केवल कोडिंग डिकोडिंग के होंगे। ये क्वेश्चन भी तो उसी टाइप का है, हालांकि आप इसको सीरीज में भी आ, समझ सकते हो कि सीरीज टाइप का अभी होगा, लेकिन ओवरऑल तो कोडिंग डिकोडिंग का ही कॉन्सेप्ट लगना है। जैसे एल ए जी बी इसको लिख दिया है ये वाला, फिर ये लिखा, फिर ये लिखा, तो ये एक तरह से सीरीज हो गया।
लेकिन कोडिंग करने की जरूरत तो आपको पड़ेगी ही। आप ऐसे भी देख सकते हो, हालांकि देखो एल को इसने एन लिख दिया, फिर एन को पी लिख दिया, फिर ये आर लिख दिया। तो देखो एल एम एन, एक का गैप हो गया एम के बाद, ठीक है, एन के बाद ओ और पी, ओ यानी कि एक अक्षर का गैप हुआ, फिर पी के बाद पी क्यू आर आता है तो एक का गैप हो गया, एक एक का गैप हो गया, तो आर के बाद एस और टी आएगा, तो टी तो सब में आ रहा है, ठीक है, इसके कोई फायदा ही नहीं है। लास्ट डिजिट चेक करो, बी को ई लिख दिया, बी आता है दो पर और ई आता है पांच पर, तीन बढ़ा दिया। जैसे एच आता है आठ पे और के आता है ग्यारह पे, तीन बढ़ा दिया, तो ग्यारह में तीन ऐड करोगे चौदह, यानी कि लास्ट में एन आएगा, तो लास्ट में एन इन्हीं दोनों ऑप्शन में है, ये दोनों तो नहीं होगा। अच्छा देखो अब इसमें लास्ट का दो डिजिट तक तो सेम ही है, तो फर्स्ट वाला दूसरा डिजिट देखो, शुरू से दूसरा डिजिट चेक करो क्या आएगा। शुरू से दूसरा डिजिट देखो, यहाँ पर ए को लिखा गया है डी, ए आता है एक पर और डी आता है चार पे, ये भी तीन प्लस किया गया है। तो आप एम को, एम आता है बारह पे तीन प्लस कर दोगे तो पंद्रह आ जाएगा, नहीं एम कितने पर आता है भाई आपका तेरह पे आता है, ठीक है। अच्छा अच्छा सॉरी, हमें सेकंड वाला चेक करना है ना, हम गलत चेक कर रहे हैं, सेकंड लेटर हमें देखना है। सेकंड लेटर तो यहाँ पे जे है ना, रुको आप देखो सेकंड लेटर जो है वो जे है, जे आता है दस पे, तो दस में अगर मैं तीन जोड़ दूं तो तेरह, और तेरह पे एम आता है, तो एम वाला आंसर होगा, जिसमें एन है वो नहीं होगा। I hope आप बात समझ पा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे सीरीज दिया हुआ है और यहाँ पे बताना है कि क्या आएगा। देखो पहले आप अपना दिमाग चला लो कि क्या आंसर आएगा, वीडियो को पॉज करके फिर मैं बताता हूँ कि क्या आंसर आने वाला है। चलो I hope कि आपने ये कर लिया होगा, ठीक है। बस ड्रीम इलेवन पे नहीं ध्यान देना है, इधर ध्यान देना है अभी। आप देखो एक सौ आठ और ये नंबर बहुत ज्यादा का डिफरेंस हो गया, फिर ये कम हो गया, तो फिर ये बढ़ेगा डेफिनेटली, ठीक है। लेकिन जो ऑप्शंस हैं वो बहुत दूर दूर हैं, तो मुझे लगता है कि अल्टरनेट होगा ये, जैसे एक सौ आठ का इससे रिलेशन बन जाएगा, इसका इससे और इसका इससे। देखो एक सौ आठ को चार कम किया, फोर माइनस किया, फिर यहाँ से फोर माइनस कर दिया और फिर से फोर माइनस कर दिया, तो इसका इससे रिलेशन बनेगा, इसका इससे रिलेशन बनेगा, और ये नंबर्स बढ़ रहे हैं। देखो एक सौ उनतीस के बाद ये जो आएगा एक सौ उनतीस से सारे ऑप्शन बढ़े हैं, फिर एक सौ सैंतीस, तो डेफिनेटली ये बढ़ रहा है, तो हम चार चार ये माइनस हो रहा है, चार चार बढ़ा के आप देख लो, जैसे उनतीस और चार एक सौ तैंतीस, फिर चार बढ़ाओगे तो एक सौ सैंतीस आ जाएगा, तो एक सौ तैंतीस आपका आंसर है। डेफिनेटली एक सौ सैंतीस से ऊपर का तो कोई आंसर नहीं होने वाला है, यानी कि मान लो एक सौ चालीस और एक सौ अड़तीस तो आंसर होने से रहा। इन दोनों में अगर आपको कंफ्यूजन है तो आप रख के चेक कर सकते थे, एक सौ पैंतीस रख के चेक करते कि उनतीस में छह जोड़ेंगे तो पैंतीस होगा, लेकिन पैंतीस के बाद सैंतीस बस दो ही जुड़ा है, कोई पैटर्न नहीं बन रहा है, तो पैंतीस आंसर होगा नहीं। तो इस तरीके से आप एलिमिनेट भी कर सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे कह रहा है कि कौन सा दो हम चेंज करें, तो ये ऑप्शन के थ्रू करना होता है। जैसे आप प्लस और माइनस को चेंज करके देखो, अगर प्लस के जगह पर मैं माइनस कर दूं और माइनस के जगह पर प्लस कर दूं तो क्या ये ट्वेंटी टू आ जाएगा। देखो पहले डिवाइड होता तो ये आपका आता फाइव बाई टू, तो ये डेफिनेटली आपका इंटीजर पार्ट नहीं बन पाएगा क्योंकि यहाँ पर माइनस है और ये फाइव बाई टू जो है ये डेसिमल में आ रहा है, तो आंसर डेसिमल बनता, लेकिन यहाँ दशमलव में आंसर है नहीं तो ये होगा नहीं। मल्टीप्लाई और डिवाइड को चेंज करो, मल्टीप्लाई और डिवाइड चेंज करने का क्या मतलब हुआ कि जहाँ मल्टीप्लाई है यहाँ पे डिवाइड आ जाएगा और जहाँ डिवाइड है यहाँ मल्टीप्लाई आ जाएगा। तो पहले डिवाइड होता है यानी कि तीन तिया नौ, तो ये तीन आ जाता और माइनस ये मल्टीप्लाई हो जाता पांच दूना दस और प्लस का पंद्रह, तो पंद्रह और दस हो गया पच्चीस में से तीन जाता बाईस, ये सेटिस्फाई कर रहा है यानी कि सेकंड वाला आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, speed of five cars C one C two C three C four and C five are compared. Speed of C one जो है वो more than only one car है, यानी कि सी वन की जो स्पीड है ये केवल एक कार से अधिक है, यानी कि इसके नीचे केवल एक ही कार आएगी, ठीक है, चाहे वो जो भी आ जाए। Speed of C five is more than four cars, यानी कि सी फाइव का स्पीड जो है वो चार कार से अधिक है। अच्छा बताओ टोटल पांच ही कार हैं, यानी कि इसकी स्पीड सबसे अधिक हो गई क्योंकि बाकी के चार से तो इसका स्पीड ज्यादा है, तो ये पहला, दूसरा, यहाँ पे तीसरा और ये चौथा और सबसे ऊपर आ गया सी फाइव, ठीक है। अच्छा अब देखो कह रहा है कि सी फोर जो है वो सी वन से ज्यादा है लेकिन सी थ्री और सी फाइव से उसका स्पीड कम है, ठीक है। तो देखो यहीं पर सब खेल है, सी फोर का जो है वो सी वन से अधिक है, सी वन यहां पर है तो इससे ऊपर होने का मतलब कि सी फोर जो है ये इधर कहीं पर होगा इन दोनों पर, लेकिन ये कह रहा है कि वो सी थ्री और सी फाइव दोनों से छोटा है, तो सी फाइव तो यहाँ पर है ही, अगर मैं सी थ्री को यहाँ पे रख दूं तभी ये सी फोर, सी थ्री और सी फाइव दोनों से छोटा होगा। अब जो एक बचा है सी टू आपका वो यहाँ पर आ जाएगा। आपसे ये कह रहा है कि सी थ्री से चाल कम है, कितनी कारों का जो चाल है वो सी थ्री से कम है, तो सी थ्री से नीचे कितने हैं भाई, टोटल तीन कारें हैं, तो ऑप्शन फोर अपना राइट आंसर होगा। सिक्सटीन की बात करें, फिर से सात लड़के हैं, राम, सुमित, सुनील, राज, राहुल, राज, अमन और अमित, ठीक है। ये फाइव, सॉरी सेवन बॉयज हैं, they are sitting around a circular table facing towards the centre, ठीक है। अब फिर से मैं एक सर्कल ड्रॉ कर लेता हूं इस टाइप से, ठीक है, और टोटल फिर से सात लड़के हैं, तो ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छह और सात लड़के हो गए, ठीक है। Raj is second to the right of Aman, यानी कि अमन के राइट में दूसरा होगा राज, तो अमन के राइट में first and second, this is Raj, right, and this is Aman. अब कह रहा है Sunil is third to the left of Aman, Aman के लेफ्ट में थर्ड पे है सुनील, तो दिस इज अमन, इसका लेफ्ट ये हुआ, तो लेफ्ट में थर्ड पे है आपका सुनील, तो ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड यहां पे आ गया आपका सुनील, राइट। आगे कह रहा है Ram is not the immediate neighbour of Aman, यानी कि अमन का नेबर नहीं है राम। इसका मतलब क्या हुआ कि राम ना तो यहां पे आएगा और ना ही राम यहां पे आएगा, इसका नेबर नहीं है, तो इन दोनों जगह पे राम आ सकता है। आगे पढ़ो, Amit is second to the right of Ram. अब ये कह रहा है कि अमित जो है वो राम के राइट में दूसरा है। अच्छा अब बताओ, अगर मैं राम को इस दोनों जगह पे नहीं रख सकता, अगर मैं राम को यहाँ रखूँ तो क्या इसके राइट में दूसरा पोजीशन खाली है अमित के बैठने के लिए? तो आप देखोगे इसके राइट में दूसरा पोजीशन पहले ही अमन लेके रखा है, यानी राम यहाँ भी नहीं आ सकता, हमें राम को यहाँ रखना पड़ेगा। फिर इसके राइट में दूसरा पोजीशन ये खाली है, देखो यहाँ पे, और यहाँ पे हम रख सकते हैं किसको, अमित को, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका अमित। अब राम हो गया, अमित हो गया। अब ये कह रहा है आगे देखो कि राहुल जो है वो इमीडिएट नेबर नहीं है अमित का, यानी कि अमित के बगल में राहुल नहीं है, तो राहुल फिर यहाँ आ जाएगा, ठीक है। और ये जो बच गया एक, वो अगला जो सुमित बचा ना, तो यहाँ पे सुमित आ जाएगा। अब क्या पूछ रहा है आपसे, ये कह रहा है who is third to the left of Sumit, यानी कि सुमित के लेफ्ट में तीसरा कौन है। सुमित का लेफ्ट यानी कि ये साइड, पहला हो गया अमित, दूसरा सुनील और तीसरा है राम। सो Prabhu Shri Ram is the answer. Next question आपसे फिर से ये टाइम टेकिंग एक क्वेश्चन पूछ रहा है। इसमें ये कह रहा है कि वन और सिक्स को अगर हम चेंज कर दें तो इनमें से कौन सा इक्वेशन सही हो जाएगा। वन और सिक्स को चेंज करने का मतलब हमें इंटरचेंज करना होगा, जहां सिक्स है वहां हमें वन लेना होगा और जहां वन है वहां सिक्स लेना होगा। तो चलो मैं ये इक्वेशन लिख देता हूं, ये बनेगा seven minus five plus one के जगह पर सिक्स इंटू थ्री और डिवाइडेड बाई सिक्स की जगह पर वन। क्या ये ट्वेंटी बनेगा? ठीक है, इसको भी चेंज करके मैं लिख देता हूं। तो वन के जगह पर six into seven plus six के जगह पर one minus four divided by two, क्या ये फोर्टी बनेगा? Let me check. ये अगर आप देखोगे तो पहले डिवाइड करेंगे तो वन से डिवाइड करने से कोई फायदा होगा नहीं। ये सात में से पांच माइनस करोगे तो दो आ जाएगा और छह तिया अट्ठारह आ जाएगा, अट्ठारह और दो बीस बन गया। It means पहला तो सही हो गया। ठीक है, अब ये चेक करो, ये आप चेक करोगे तो दो दूना चार, ये दो आ गया और माइनस का एक और सात छके बयालीस, तो बयालीस और एक तैंतालीस में से दो जाएगा तो ये फोर्टी वन आ रहा है, यानी कि ये ट्रू नहीं है, केवल फर्स्ट आंसर होगा, only first. Now this is next question. ये फिर से आपके पास आ गया स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन। ये कह रहा है कि all Z are Y, this is Z, all Z are Y, this is Y, okay, some Y are B, some Y are B, it means हम ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं, some Y are B is true in this case, और अगर मैं ऐसे ड्रॉ करूं तो भी some Y are B true हो जाएगा। ठीक है, तो दो पॉसिबिलिटी है, इसको मैं पहला और इसको दूसरा मान रहा हूं। अब जो दोनों ही डायग्राम में सही साबित होगा वही आंसर होगा सही, और जो दोनों में या किसी एक में भी गलत हो गया उसको गलत मानेंगे। पहले कह रहा है some B are not Z, यानी कि कुछ भी जेड नहीं है, दोनों में ही ये चीज ट्रू है। ठीक है, अच्छा कुछ भी जेड नहीं है यहाँ पे तो ट्रू है देखो, लेकिन यहाँ पे फॉल्स हो जा रहा है क्योंकि इसमें जेड का तो कुछ पार्ट आ रहा है, और मैंने बोला था कि जो कहीं भी गलत हो गया दोनों में से उसको गलत मानना है, तो ये पहला गलत हो गया। फिर some Y are not Z, some Y are not Z, बताओ वाई का कुछ हिस्सा जेड में नहीं आएगा, ये तो बिल्कुल ही गलत है।
वाई का कुछ हिस्सा जेड में नहीं आएगा। देखो some Y are not Z. अब एक चीज आप बात यहां पर बताओ, all Z are Y, all Z are Y को मैं कैसे कैसे बना सकता हूं, ध्यान रखना। एक तो जो मैंने ये बनाया है कि ऐसे मैंने जेड बना दिया और ये वाई, तो भी ऑल जेड आर वाई हो गया। लेकिन आपने ये केस पढ़ा होगा कि ऑल जेड आर वाई को हम ऐसे भी दिखा सकते हैं कि ये लाइन जो है यही जेड है और इसी को मैं वाई भी मान सकता हूं। ये अगर मैं वाई भी इसी को मान लूं तो बताओ सारे के सारे जो जेड हैं वो वाई बन गए यहाँ पर, बात है कि नहीं। तो पहला वाला तो यहाँ पर भी सही है और इसी में मैं बना देता कि लो अब ये बी बन गया भाई, कुछ वाई बी हो गया। लेकिन इस वाले डायग्राम में आप देखोगे कि ये फॉल्स हो जाएगा, some Y are not Z, ये यहाँ पे गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर सारे वाई ही जेड हैं, तो इसीलिए आपका सेकंड भी गलत है। देखो जितने तरीके से पॉसिबल है डायग्राम बनाना, अगर हर एक में कोई आंसर सही होगा कंक्लूजन, तभी उसको हम सही मानते हैं। आगे कह रहा है कि सम जेड आर वाई, यानी कि कुछ जेड वाई है। आप बताओ इस डायग्राम में तो कुछ जेड वाई है ही, यहाँ भी कुछ जेड वाई है, तो इसका मतलब जो थर्ड वाला है वो राइट है, ठीक है। अब यहाँ आप ये दिमाग मत चलाना कि इसमें तो सारे ही जेड वाई हैं, तो बताओ सारे जेड वाई हैं तो उसको हम कुछ जेड वाई नहीं कह सकते हैं। जैसे मान लो कि ये एक घर है मान लो, और इसमें रहता है कोई लड़का, मान लो नाम है राम, ठीक है। और इस घर में मान लो दस पेन है और दस के दस पेन अगर राम ही के पास है, मान लो और किसी के पास पेन नहीं है घर में, दस के दस पेन पूरे राम के पास हैं, और राम से पूछा जाए कि क्या तुम्हारे पास सभी दस कलम है, तो ये बोलेगा हाँ। अगर ये पूछा जाए इससे कि क्या तुम्हारे पास कुछ कलम है यानी कि कुछ पेन है, तो भी तो ये हाँ ही बोलेगा, ऐसा थोड़ी बोलेगा कि ना है। तो ये ध्यान रखना, अगर सारे वाई अगर जेड है तो ऐसे कंडीशन में हम ये कह सकते हैं कि कुछ वाई भी जेड है, या फिर सभी जेड वाई है तो हम ये भी कहेंगे कि कुछ जेड वाई है और सभी जेड वाई है, दोनों ही सही हो गया, ठीक है। तो ये चीज कंफ्यूजन नहीं रहनी चाहिए आपके दिमाग में। यहाँ पर फिर से सीरीज का क्वेश्चन आ गया, यहाँ पे क्या आएगा ये बताना है, ठीक है, ट्राई करो। अब ये चीज आप केवल यूनिट डिजिट पे भी सॉल्व कर सकते हो, जैसे दो को पांच लिख दिया तीन बढ़ा दिया, पांच को आठ लिख दिया तीन बढ़ा दिया, आठ में तीन बढ़ाओगे तो ग्यारह यानी कि वन आएगा, फिर तीन बढ़ाओगे तो चार आ ही रहा है, तीन बढ़ाओगे तो सात आ ही रहा है, तो लास्ट में वन आएगा, ये आंसर होगा। लास्ट क्वेश्चन पर आते हैं, आज का आखिरी जो प्रश्न है आपके पास, ये कह रहा है कि ये जो आपके पास क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे क्या आएगा। अच्छा एक चीज आप ये देख के समझ पाओगे कि इस डायग्राम में क्या किया गया है, ऐसे खींचा गया, इसके पैरेलल एक लाइन है, फिर ये इस तरीके से खींचा गया है तो इसके पैरेलल एक लाइन है, ये ऐसे है तो इसके पैरेलल एक लाइन है, तो इसमें ये एक लाइन तो ऐसे होगा और इसके पैरेलल एक ऐसे लाइन आएगी, तो ये देख लो किसमें है। और ये जीरो जो है वो हमेशा सेम डायरेक्शन में, तो ऐसे लाइन होगा, ऐसे लाइन होगा और जीरो होगा, इस तरीके से आपको मिलेगा। अब देखो इसमें जीरो तो बीच में आ गया, ठीक है। अच्छा इसमें देखो जीरो बाद में है। अब आप देखो कि इसमें, इसमें और इसमें क्या डिफरेंस क्या है।
देखो डिफरेंस ये है दोस्तों, ये इसलिए सही है क्योंकि ये जो लाइन है ये बिल्कुल दोनों वर्टेक्स को टच कर रहा है, बिल्कुल इस कोन से लेके इस कोन तक मिलाया जा रहा है। लेकिन ये देखो यहाँ पे वर्टेक्स को टच किया लेकिन यहाँ पे इस वर्टेक्स को टच नहीं किया, ये ऊपर ही आके मिल गया, इसलिए गलत है। ये भी देखो यहाँ पे वर्टेक्स को टच कर रहा है लेकिन यहाँ पे वर्टेक्स को टच नहीं किया, ये इधर ही जाके मिल गया, तो ये गलत है। ठीक है, तो आखिरी क्वेश्चन यही था। अब रीजनिंग के बीस ही क्वेश्चन आ रहे हैं एमटीएस में और मैथ्स के भी, तो इस बीस क्वेश्चन को हमने सॉल्व कर लिया है। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो हमारे यूट्यूब चैनल NK MATHS को जरूर सपोर्ट करें, क्योंकि पहले तो मैं बस मैथ मैथ पर ही काम करता था, लेकिन अभी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको रीजनिंग जीएस के लिए अलग ना भटकना पड़ेगा, इसलिए मैं रीजनिंग और जीएस के भी सॉल्यूशन रेडी करने की कोशिश कर रहा हूँ। और ये मैं अपने तरफ से प्रयास कर रहा हूँ, अगर कोई क्वेश्चन गलत बन जाए तो उसके लिए सॉरी, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिए, वीडियो को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए, वीडियो को शेयर भी कीजिए। Thank you.